सब्सक्राइब कीजिए GyanOK चैनल को और गवर्नमेंट जॉब्स, गवर्नमेंट स्कीम और रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट का नोटिफिकेशन पाएँ सबसे पहले और सबसे तेज।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं LIC Kanyadan Policy के बारे में। इसमें आपको एक सौ इक्कीस रुपये जमा कराने हैं और 27 लाख का फंड आपकी लड़की के नाम पे बनेगा। इसमें आपको टैक्स में भी छूट मिलती है और इस योजना से संबंधित जो जानकारी है मैं आपको बता देता हूँ, इसके लाभ क्या हैं, कैसे आपको आवेदन करना है और बाकी जो तमाम जानकारी है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, अगर आप भी एक बेटी के पिता हैं तो ये योजना आपके लिए है। एलआईसी की कन्यादान पॉलिसी एक ऐसी योजना है जिससे कि आपकी बेटी का भविष्य सुधर सकता है। LIC Kanyadan Policy खास तौर पर लड़कियों के लिए, बेटियों के लिए शुरू की गई है। ये पॉलिसी क्या है, इस पॉलिसी के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों, इस पॉलिसी में आपको अधिक रुपए जो है इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस आपको हर दिन एक सौ इक्कीस रुपये जमा करने हैं और आपको 27 लाख का जो है फंड बनेगा आपके लिए। और इस जो ये जो फंड है, इस फंड से आप अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए, शादी के लिए जो है इसको जो है निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, LIC Kanyadan Policy में आवेदन करने के लिए आपकी न्यूनतम आयु 30 वर्ष होनी चाहिए और आपकी बेटी की न्यूनतम आयु एक वर्ष होनी चाहिए। और ये पॉलिसी आपको 25 साल के लिए लेनी है और इसका जो प्रीमियम है आपको 22 साल तक भरना होगा। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जब आपकी बेटी की एज जो है एक वर्ष होगा आप तभी आवेदन कराएं। आप ये पॉलिसी कभी भी ले सकते हैं और आपकी बेटी की उम्र के हिसाब से इस पॉलिसी को जो है, इस पॉलिसी की जो समय सीमा है उसको आप घटा और बढ़ा सकते हैं। अब दोस्तों, आपको बता दें कि ये पॉलिसी जो है इसका भुगतान आपको कैसे करने होता है। तो छः महीने, चार महीने या एक महीने में जैसे भी आपको सही लगता है आप इसका भुगतान कर सकते हैं। अब दोस्तों, इस योजना की जो विशेषताएं हैं वो मैं आपको बता देता हूं। इस पॉलिसी के अंतर्गत अगर आप आवेदन करते हैं और आवेदन कर्ता का जो है एक्सीडेंट हो जाता है, मृत्यु हो जाती है, तो आगे इसका जो प्रीमियम है वो आपको नहीं भरना है, लेकिन आपकी पॉलिसी जो है जारी रखी जाएगी। साथ ही साथ जो आवेदन करता है जिनकी की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को हर साल एलआईसी कंपनी की तरफ से एक लाख रुपए दिए जाएंगे और पॉलिसी के 25 साल पूरे होने के बाद पॉलिसी का जो नॉमिनी है, जो लड़की है, उसको 27 लाख रुपए अलग से दिए जाएंगे। इस योजना के लिए आप अपनी बेटी की शादी के लिए भी जो है निवेश कर सकते हैं और ये योजना जो है शादी और शिक्षा के लिए आपके लिए एक फंड बनाती है। इस योजना के लाभ क्या है मैं आपको बता दूं। इस पॉलिसी के अंतर्गत बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है तो उसके परिवार को 5 लाख रुपए दिए जाते हैं और योजना के दौरान पॉलिसी धारक को मिलने वाला मृत्यु लाभ वार्षिक इंस्टॉलमेंट में दिया जाता है, जो पॉलिसी धारक की मृत्यु के बाद उसके परिवार की वित्तीय ज़रूरतों को पूरा करता है और इस योजना का जो बोनस लाभ है वो पूरा आपको मिलेगा। इस योजना के लिए दोस्तों पात्रता जरूरी है। जो पात्रता है वो क्या है, इस पॉलिसी को केवल बेटी के पिता के द्वारा खरीदा जा सकता है और इस योजना के अंतर्गत आयु सीमा 18 से 50 वर्ष रखी गई है। और LIC Kanyadan Policy खरीदने के लिए आपकी बेटी की कम से कम जो आयु है एक वर्ष होनी चाहिए और परिपक्वता के समय न्यूनतम जो बीमित राशि है वो आपकी एक लाख रुपए होनी चाहिए। परिपक्वता के समय अधिकतम बीमित राशि की कोई सीमा नहीं है। इस योजना के अंतर्गत 13 से 25 वर्ष तक की पॉलिसी अवधि है।
LIC Kanyadan Policy के अंतर्गत पॉलिसी की अवधि प्रीमियम भुगतान की अवधि से 30 वर्ष ज़्यादा है। यदि पॉलिसी की अवधि 15 वर्ष है तो पॉलिसी धारक को 12 वर्ष का ही प्रीमियम भुगतान करना होगा। अब दोस्तों इस योजना के लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या हैं, कैसे आपको जो है आवेदन करने के लिए डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या आपसे मांगे जाएंगे, तो आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, पहचान पत्र और address proof, passport size photo और योजना के प्रस्ताव का विधिवत भरा हुआ एक आवेदन फॉर्म आपको चाहिए होगा और पहला प्रीमियम जो है भरने के लिए आपको चेक या कैश चाहिए होगा। इसी के साथ में लड़की का जन्म प्रमाण पत्र भी आपको चाहिए होगा। अब इस योजना के लिए आवेदन कैसे करेंगे, तो जो इच्छुक लाभार्थी हैं इस योजना के अंतर्गत जो है जो एलिजिबल हैं इस योजना के लिए, वो अपने नज़दीकी एलआईसी ऑफिस या एलआईसी एजेंट से संपर्क कर सकते हैं और उनसे ये पॉलिसी खरीद सकते हैं। आप एलआईसी की वेबसाइट पर जाके इसका फॉर्म डाउनलोड करके भी एलआईसी ऑफिस में जमा करा सकते हैं। तो दोस्तों LIC Kanyadan Policy से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कुछ आपके मन में डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और इसी तरह की जानकारी पाने के लिए दोस्तों आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।